दोस्तों Xiaomi जब भी कोई फ़ोन लॉन्च करता है तो उससे पहले उसकी काफ़ी ज़्यादा हाइप बना देता है। मतलब Redmi Note 13 Pro Plus जो है वो काफ़ी टाइम से जो है वो हेडलाइन में है, राइट, और बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में भी हम कह सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा हाइप है। यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियोज़ हैं जिसमें ये फ़ोन जो है अनबॉक्स करके और मतलब बहुत ज़्यादा मतलब दिखा दिया गया है इसका review करके, लेकिन अभी तक ये फ़ोन जो है वो इंडिया में नहीं आया है किसी भी प्राइस के साथ। तो कहने का मतलब ये है Xiaomi यार जब भी कोई फ़ोन लेकर आता है Redmi वगैरह, Xiaomi Redmi, तो ये जो है वो फ़ोन को बहुत ज़्यादा हाइप कर देता है, उसके बाद ही लॉन्च करता है। मतलब लॉन्चिंग में ये बहुत ही ज़्यादा लेट करते हैं इसको लॉन्च किसी भी प्राइस के साथ, मतलब राइट, आप समझ सकते हो। ऐसे ही Xiaomi 14 Pro, right, Xiaomi 14 Pro जो है बहुत ही तगड़ा और एकदम अच्छा smartphone है। अब तक का लेटेस्ट प्रोसेसर, मतलब सबसे लेटेस्ट प्रोसेसर जो है वो Xiaomi 14 Pro में यूज़ किया गया है, Snapdragon 8 Gen 3। तो इस वीडियो में मैं Xiaomi 14 Pro को अनबॉक्स करूंगा और देखूंगा कि इसमें गेमिंग एक्सपीरियंस कैसा रहता है, क्योंकि जब भी कोई पावरफुल प्रोसेसर, अगर हम पावरफुल प्रोसेसर के बारे में सोचते हैं तो हमें ज़रूर हमारे मन में आता है कि यार इसमें गेमिंग कैसी होगी, राइट। तो गेमिंग हमें इसमें करनी चाहिए और गेमिंग का एक्सपीरियंस क्या रहेगा वो इस वीडियो में देखने वाला हूँ। साथ ही साथ इस फ़ोन को अनबॉक्स करेंगे एंड then उसके बाद इसमें गेमिंग करेंगे और देखेंगे इसका परफॉर्मेंस कैसी रहती है Snapdragon 8 Gen 3 के साथ, जो कि वर्ल्ड का लेटेस्ट प्रोसेसर भी हम इसको कह सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं हूं वसीम और आप देख रहे हैं influencer Waseem YouTube channel. Channel पर आपने तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। So let's start now.
ये आ चुका है Xiaomi 14 Pro और यहाँ पर आप देखेंगे तो चाइनीज़ लिखी हुई मिल जाएगी, क्योंकि ये चाइना में ऑलरेडी लॉन्च है और अब ये बहुत जल्दी इंडिया में भी आ ही जाएगा। ओके, सो चलिए इसको फटाफट अनबॉक्स कर लेते हैं। और ये आप देख सकते हैं इसमें कुछ डॉक्यूमेंटेशन और सिम इजेक्टर टूल भी है और इसमें एक केस निकला है जो कि काफ़ी अच्छी प्रीमियम क्वालिटी का है। इसको भी हम साइड में रख देंगे और देखेंगे अब डिवाइस में, मतलब डिवाइस अगर हम देखें तो देखिए जो डिवाइस है ना वो थोड़ा सा मुझे हैवी वेट लग रहा है, राइट। और इसकी जो थिकनेस है वो भी थोड़ी सी मुझे ज़्यादा लग रही है, एट पॉइंट कुछ एम एम है। और इसकी जो कैमरा मॉड्यूल है ना वो पावर्ड बाय लाइका है। अब आप लगा सकते हैं कि मतलब कितना अच्छा कैमरा इसका हो सकता है, ओके। और इसमें जो बैटरी है ना वो अड़तालीस सौ अस्सी एम एच की है, चार हज़ार आठ सौ अस्सी एम एच, वन ट्वेंटी वाट की फास्ट चार्जिंग और पचास वाट की जो है वो वायरलेस चार्जिंग के साथ ये फ़ोन आता है। मतलब बहुत ही ज़्यादा कमाल का है। और इसमें जो गेमिंग के लिए जो चिपसेट दिया है ना वो स्नैपड्रैगन एट जेन थ्री है, जो कि फोर एन एम पर बेस्ड है भाई, थ्री एन एम पर नहीं है, फोर एन एम पर है, ओके। और इसमें जो डिस्प्ले है ना वो तो बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी का है। साइज़ की बात करूँ तो six point seven three inches है, टू के ओलेड डिस्प्ले है, डुअल कर्व है, मतलब साइड से भी ऊपर नीचे भी आपको कर्व मिल जाएगा। और ब्राइटनेस की अगर मैं बात करूँ तो तीन हज़ार निट्स है, मतलब सैमसंग, गूगल और एप्पल, राइट, इनको भी पीछे छोड़ दिया इसने। और फिफ्टी फिफ्टी एम पी में आपको ट्रिपल रेयर सेटअप इसमें मिल जाते हैं, मतलब ट्रिपल रेयर सेटअप है वो भी फिफ्टी फिफ्टी एम पी में है, राइट। तो तीनों कैमरा फिफ्टी मेगापिक्सल में है, जहाँ से आप एट के वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, मतलब एट के, ओके। और थर्टी टू एम पी में आपको सेल्फी कैमरा मिल जाता है, तो भाई वीडियो रिकॉर्डिंग भी काफ़ी हाई है। तो कैमरा टेस्ट का मैं एक अलग वीडियो लेकर आऊँगा, क्योंकि इस वीडियो में यार ये बहुत ही लंबा हो जाएगा, राइट। और मैं नहीं चाहता कि वीडियो ज़्यादा लंबा हो, आपको एक अलग से कैमरा टेस्ट वीडियो मिलेगा। तो इस वीडियो में सिर्फ इसका गेमिंग टेस्ट करने वाला हूँ। एट जेन थ्री के साथ कैसी गेमिंग होती है वो आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा, क्योंकि ये अभी वर्ल्ड का सबसे फास्टेस्ट प्रोसेसर है, ऐसा भी हम कह सकते हैं। ओके, सो चलिए फटाफट करते हैं इसमें गेमिंग। बहुत, हमने बहुत ज़्यादा बातें कर ली हैं इसकी स्पेसिफिकेशन पर, अब चलिए अब करते हैं गेमिंग। तो चलिए अब करते हैं गेमिंग। और सबसे पहले मैं आपको ग्राफिक्स में दिखा देता हूँ, ग्राफिक्स सेटिंग्स दिखा देता हूँ कि इसमें क्या-क्या मिल रहा है हमें अभी। तो चलिए सेटिंग्स ओपन कर लेते हैं और सेटिंग्स के बाद हम जाते हैं ग्राफिक्स एंड ऑडियो में। तो ग्राफिक्स एंड ऑडियो में अगर हम जाएं तो सबसे पहले हमें इसमें स्मूथ मिलता है। स्मूथ की बात करें तो इसमें हाई, अल्ट्रा और एक्सट्रीम भी है। मतलब एक्सट्रीम है तो सिक्सटी एफ पी एस की आप गेमिंग बहुत ही अच्छे से कर सकते हैं, लेकिन यार नाइन्टी एफ पी एस का ऑप्शन अभी नहीं है। तो मुझे लगता है कि अब ये कैपेबल तो है प्रोसेसर एट जेन थ्री है, तो हो सकता है अपडेट के बाद या फिर ये इंडियन मार्केट में लॉन्च होगा। I hope इसमें नाइन्टी एफ पी एस की गेमिंग भी मिलेगी। ओके, तो चलिए बैलेंस में चेक कर लेते हैं। तो बैलेंस पे मैं क्लिक करता हूँ और बैलेंस में भी हमें एक्सट्रीम मिल रहा है, एच डी में भी एक्सट्रीम मिल रहा है और एच डी आर में भी एक्सट्रीम मिल रहा है और अल्ट्रा एच डी आर में हमें अल्ट्रा मिल रहा है। मतलब फोर्टी एफ पी एस की गेमिंग आप यहाँ से कर सकते हैं। लेकिन एक्सट्रीम मिल रहा है हमें एच डी आर में, that means आप सिक्सटी एफ पी एस की गेमिंग बहुत अच्छे से कर सकते हैं। चलिए अब हम इसमें गेमिंग स्टार्ट कर देते हैं और इसका गेमिंग टेस्ट करते हैं। तो मैं स्मूथ पर, इसमें स्मूथ पर एक्सट्रीम खेलूँगा और कलरफुल ले लेता हूँ मैं यहाँ से, और इसको मैं फोर एक्स कर देता हूँ। और यहाँ पर हम इन सेटिंग्स को एज it is रहने देते हैं और मैं यहाँ पर गेमिंग आपको करके दिखाऊंगा, राइट। और लास्ट में हम रिजल्ट कैलकुलेट करेंगे। और ये कर दिया मैंने गेम प्ले स्टार्ट। अभी मैं B G M I T D M खेल रहा हूँ। तो अब चलिए इसको करते हैं फटाफट से, इसको हम कंप्लीट करेंगे और मैं आपको रिजल्ट कैलकुलेट करके बताऊंगा यार ये कैसा मतलब इसकी परफॉर्मेंस रहती है। तो अभी तक तो यार बहुत ही अच्छा लग रहा है, क्योंकि सबसे अच्छा प्रोसेसर के साथ मैं गेमिंग कर रहा हूँ, तो यार काफ़ी ज़्यादा मतलब स्मूथ चल रहा है, मज़ा आ रहा है अभी तो। और देखते हैं आगे मतलब क्या होता है। और उसकी मैं हीटिंग भी आपको बताऊंगा, क्योंकि काफ़ी बार क्या होता है फ़ोन में मतलब प्रोसेसर अच्छा हो जाता है लेकिन यार वो हीट बहुत करता है, तो उसका फिर मन नहीं करता उस फ़ोन को लेने का, क्योंकि हीटिंग भी एक बहुत बड़ा इशू बन जाता है, राइट। तो अभी तो मैं इसमें गेमिंग में लगा हुआ हूँ, ओके। और मैं आपसे मिलूँगा राइट आगे और आपसे बताऊँगा कि इसकी गेमिंग कैसी रहती है। तो ये जो है ना Qualcomm Snapdragon eight gen three भाई फोर एन एम, मतलब तगड़ा प्रोसेसर तो है, लेकिन अभी हमें गेमिंग करने के बाद ही पता चलेगा कि ये परफॉर्मेंस कैसी देता है। अब ऐसा भी हो सकता है कि इसमें ऑप्टिमाइजेशन अगर सही है तो गेमिंग काफ़ी अच्छी हो जाएगी, लेकिन अगर ऑप्टिमाइजेशन अच्छा नहीं है तो स्नैपड्रैगन एट जेन थ्री भी यार कुछ ज़्यादा खास काम नहीं कर सकता, राइट, ऐसा मेरा मानना है। ओके, सो आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यार तो फिर क्या कर रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक कर दो। और अपने किसी गेमर के पास या फिर कोई ऐसा फ़ोन देखता है या बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेता है ऐसे वीडियोज़ में तो प्लीज़ उसको ये वीडियो ज़रूर शेयर करें, राइट। और चलिए अब ये तो मेरा जो है वो मैंने इसको तो ख़त्म कर ही दिया है, राइट। और अब मैं आपसे मिलूँगा। वीडियो को मैं यार स्किप कर देता हूँ क्योंकि आपका भी टाइम बचेगा और मैं यहाँ पर रिजल्ट कैलकुलेट करके आपको देता हूँ। ओके, सो मैं हर तरह से इसमें गेमिंग करके देखूँगा, राइट।
तो वीडियो को मैं कर देता हूँ फास्ट फॉरवर्ड, आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ओके, तो यार अब काफ़ी ज़्यादा टाइम हो चुका है मुझे गेमिंग करते हुए, ऑलमोस्ट एक घंटा हो चुका होगा, राइट। और अभी भी मतलब अब मैं आपको बताता हूँ इसकी परफॉर्मेंस कैसी रही है। तो यार परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करूँ ना तो इसमें कोई इशू नहीं है। मतलब इशू का मतलब ये है कि फ्रेम ड्रॉप वगैरह या फिर लैग वगैरह तो बिल्कुल भी है नहीं, राइट। बहुत ही अच्छे से ये स्मूथ काम कर रहा है, मतलब मज़ा आ रहा है गेमिंग में। और अभी तो फ़िलहाल मैं थोड़ा सा थक चुका हूँ गेमिंग करते करते। तो इसकी परफॉर्मेंस है ना वो बहुत ही ज़्यादा कमाल की है। परफॉर्मेंस के लिए तो इसकी 5 स्टार रेटिंग मैं दे सकता हूँ। लेकिन यार इसमें एक थोड़ा सा मुझे छोटा सा इशू लगा है, वो क्या है, अब आप इसको छोटा इशू बोल सकते हैं या फिर इसको बड़ा इशू भी बोल सकते हैं। इसकी जो हीटिंग है ना वो थोड़ी ज़्यादा हुई है, मतलब ऑलमोस्ट 48 डिग्री सेल्सियस ये हीट हो चुका है, 48 डिग्री सेल्सियस तक ये पहुंच चुका था, राइट। तो मुझे लगता है ये बहुत ज़्यादा हीटिंग है, हीटिंग थोड़ी सी मुझे ज़्यादा लगी है इसमें। अदरवाइज़ इसमें कोई लैग वगैरह नहीं लगा है, मतलब लैग का कोई इशू नहीं है। और ये फ्रेम ड्रॉप भी नहीं कर रहा था, मतलब काफ़ी अच्छे से स्मूथली इसमें गेमिंग हो रही थी। मैंने हर तरह से मतलब बहुत ही अच्छे से गेमिंग इसमें करी है। ओके, सो ये जो है थोड़ा सा मुझे हीटिंग का इशू लगा है, बाकी आपको गेमिंग में कोई शिकायत नहीं होगी, गेमिंग बहुत ही अच्छी होती है इसमें। अगर थोड़ा सा मुझे लगता है इसमें कुछ अपडेट्स वगैरह होंगे, अपडेट्स आए इसमें और ये इंडियन मार्केट में लॉन्च हो तो यार ये ज़रूर इसमें फ़िक्स कर दिया जाए, ये वाला इशू जो हीटिंग वाला है ना इसको ज़रूर ध्यान में रखकर लॉन्च किया जाए। तो देखते हैं, मुझे तो ये लगता है ये फ़ोन जो है ना स्नैपड्रैगन एट जेन थ्री के लिए मतलब थोड़ा सा अच्छे से ऑप्टिमाइज़ नहीं है, तो इसलिए इसमें हीटिंग का इशू आ रहा है। अदरवाइज़ जो प्रोसेसर है वो काफ़ी अच्छा काम कर रहा है, लेकिन थोड़ा सा हीट कर रहा है। अब ऐसा नहीं है इतना ज़्यादा तो हीट नहीं कर सकता है ये जो, हाँ ये मानते हैं कि क्वालकॉम स्नैपड्रैगन जो इसके जो प्रोसेसर होते हैं वो थोड़े से ज़्यादा हीट करते हैं, ऐसा लोगों का मानना भी है कुछ लोगों का, राइट। तो अब इतना ज़्यादा तो हीट नहीं करेगा।
तो अब मैं इस वीडियो को यहीं पर एंड कर देता हूँ और आपका क्या ओपिनियन है इस फ़ोन के बारे में कमेंट्स में ज़रूर बताना, और इसका प्राइस Xiaomi को मतलब क्या रखना चाहिए इंडिया में ये भी आप सजेस्ट कर सकते हैं। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.